इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के जिला बरेली से सामने आ रही है, जहां शुक्रवार को एडीएम प्रशासन के सरकारी आवास के पास से एक व्यक्ति से पांच हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए सदर तहसील की राजस्व lekhpal seema devi को anti corruption team ने गिरफ्तार किया है। उसके खिलाफ कोतवाली में भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज कराई गई है। anti corruption team के निरीक्षक सुनील कुमार ने बताया कि इज्जत नगर के आलोक नगर निवासी निगम कुमार कुलश्रेष्ठ ने 19 दिसंबर को anti corruption कार्यालय में उपस्थित होकर शिकायत करी थी। शिकायती पत्र में बताया था कि उनकी पत्नी अलका कुलश्रेष्ठ ने ग्राम मकरनंदा ब्लॉक भोजीपुरा में 25 मई 2022 को जमीन खरीदी थी। अपनी भूमि में जाने के लिए बराबर की भूमि मालिक विजयपाल की भूमि से निकलने के रास्ते के लिए रजिस्ट्री कराई। दाखिल खारिज कराने के लिए मकरंदापुर की तहसील सदर की लेखपाल सीमा राजपूत पत्नी सतदेव राजपूत को नियुक्त किया गया। जब वह लेखपाल से मिले तो उन्होंने इसके बदले पाँच हजार रुपये मांगे। कहा कि रुपए नहीं मिले तो वह काम नहीं करेंगी। निरीक्षक आनंद कुमार ने 22 दिसंबर को मामले की जांच करके अपने अधिकारियों को रिपोर्ट दी। इसके बाद anti corruption टीम ने जाल बिछाया। जैसे ही शुक्रवार को शिकायतकर्ता ने अपर जिलाधिकारी प्रशासन के सरकारी आवास के सामने रिश्वत के रूप में 500-500 के 10 नोट लेखपाल सीमा को दिए, वैसे ही anti corruption टीम ने लेखपाल सीमा को रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार कर लिया। सीमा ने पूछताछ में बताया कि वह कोतवाली थाना क्षेत्र में बिहारीपुर रामनाथ डेयरी के पास चक्की के सामने रहती है। लेखपाल के खिलाफ कोतवाली में एफआईआर दर्ज कराई है। बता दें कि इससे पहले 23 दिसंबर को anti corruption टीम ने नवाबगंज तहसील के कानूनगो श्यामलाल को तूदाबंदी के नाम पर पाँच हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए पकड़ा था।